स्वागते दोस्तों The Secret for Life चैनल में आज हम अश्टविनायक में से एक शेत्र की बात करने जा रहे हैं लोगों को पता नहीं है कहां जाशकता है कि एक सीक्रेट से जो मुझे बीघ्टी का दर्शन किये बगार अस्टविने के आतरा complete नहीं होती मैंने भी अश्टमिनायक किया है एक दो साल पहले बट यह मुझे पता नहींता जब अभी हम एक्स्प्लोर करें तब पता चला स्री शेत्र है श्री लेनादरी, मोरिया, अर्धपिट, गनपती, श्री शेत्र वडगाव, काशिम बेक, तालुका, अम्बेगाव, एंड टीष्ट पुने, इसका जो आप देखेंगे तो मंचर से आप आगयागर जाते हो भिमाशंकरोड पे, तो ये आठ या नो किलिमेटर पे है मंतर से ही, तो इसके होड़िंग सब लगे होए है, आपको पता ही चलेगा मंचर भिमाशंकरोड पे, तो ये डेश्टिनिशन जो है, ये अच्टर विन एक में से 80 बिट माना गया है, और मतलब ये गनपती जो है, लेनादरी गनपती जो बोलते हैं, गिरिजात्म गनपती, उसका मुक जो है, यहाँ पर प्रगट हुआ है, और ये स्वयम्भू है, तो ये इंटरेस्टिंग फैक्ट हमें बता चला, अभी हम आगे जा रहे है, मंदिर को थोड़ा एक्स्प्लोर करेंगे, ये दिखें, मंदिर का आपको प्रवेजदार दिख रहा है, तो ये गनपत का मंदिर है, स्वयम्भू है, यहाँ पर सिर्फ गनपती का मुख है, और मंदिर छोटा सा ही है, इसमें मौडिफिकेशन नहीं किया जा सकते, बिकाज ये पुरा तत्व विभाग ने इसको नहीं दीए है, तो ये प्रोटेक्टेट है पुरा तत्व विभाग, तो ये गनपती का छोटा मंदिर और उसमें गनपती की स्वयम्भू मुख मुर्ती है, ठीक है, तो यह हमें पुजारी से बात की और यहाँ पर जो बोर्स पड़े उसमें से ये पता चला कि आश्टे विनायक सबको पता है, पुरे महालश्टर में अश्टे विनायक है, अश्टे उलेक जो है गनेश कोश और संस्कृति कोश में गरंत में दिया गया है, और इस गनपती की जो मुख है यह यह इस जगह पर स्वयम्भू प्रगट हुई है, यहाँ जो गरंत पर लिखा गिया है, उसका रेफरेंस यहाँ पर दिया है, यह पुजारी से भी बात की, यह तो ऐसा पुजारी से बात करते हैं, यहाँ पर चतुरती पर बहुत भीर होती है, अब यह हम थोड़ा और टाइम है है, इसलिए नहीं है, बट चतुरती पर यहाँ पर बहुत भीर होती है, तो यह यहाँ पर लिखा गया है, यह पेश्वेकाल इन देवस्तान है, सबसे तो इसके बात यह अंग्रेजों ने भी इसका थोड़ा सा इंसेक्शन किया इस गनपदी का, और बात में अठास्वाण से इस गनपदी को रस्त देना चालू किया, जो की एक रुपई से चालू किया थी, तो यह उनका लेटर है, यहाँ पर रिफरेंस के लिए लगाया है, यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर मुर्द्धापट गढ़ ग॥ है, काले पत्तर से बना गया है, और पुरातर तोगे अनोसराeg कोई भी बदल नहीं कर सकते, इसलिए मंदिर आज़ेडा। ब़ृकिकेशन उसमें किये नहीं है, सो यह मंदिर बहुत ही खुपसुरत है मंदिर का परिसर भी आप देखेंगे तो भी खुपसुरत है यह देखें यह में बोर्ड बता रहा था यहां पर सब कुछ लिखा गया है यह और भी चीज़े है कि यह स्वयम्भ प्रगट है संपूर्म भारत में यह एक ही ऐसी है जो बुक्यल स्वरप में प्रगट हुई है यह आप देखेंगे यह पूरे मंदिर का परिसर है बहुत ही खुपसुरत दृष्चा है यहां से लेनादरी का परवत दिखता है ठीक है तो कनपति का दर्शन बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों अगर आप भी इस रोड पया है और तो यहां पर लिखा गया है और पूरे भारत में यह अईसी एक प्रकार की एक ही मूर्ती है पूरे भारत में आप इसका दर्शन कर सकते हैं इसका लाव उठा सकते हैं और अश्टविनाएक अच्छे लगी तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल के सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू दोस्तो थैंक यू, थैंक यू सो मच